WLBS news channel को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
नमस्कार दोस्तों, जय भीम। मैं सुरेश, आप सभी का नागार्जुन ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट यहाँ से आप सभी का मैं स्वागत करता हूँ। और हमारे साथ में इसी कैंपस में रहने वाले एक स्टूडेंट है, या यहाँ क्या काम करते हैं वो सारी चीज़ें हम इनसे जानकारी लेंगे। तो आपका हमारे इस चैनल में स्वागत है। आपका नाम बताइए।
अ, मेरा नाम गिरिजेश प्रसाद है और मैं पश्चिम बंगाल से रहने वाला हूँ, आसनसोल से।
पश्चिम बंगाल के रहने वाले और यहाँ पे आए हैं आप नागपुर, किस किस लिए, किस उद्देश्य है?
या अ, मैं यहाँ आज नागलोका में एज ए लाइब्रेरी इंचार्ज हूँ और यहाँ लाइब्रेरी की जो भी चीज़ें ज़िम्मेदारी दी गई है तो उसके पर्पज़ से मैं नागलोका आया हूँ। और इसके साथ साथ में मैंने नागलोका से धम्म शिक्षा कोर्स भी किया था।
अच्छा, आप जैसे लाइब्रेरी लाइब्रेरी के जो इंचार्ज हैं, मैं आपसे जानना जानना चाहता हूँ, हमारे जो दर्शक देखते हैं वीडियो तो यही सवाल करते हैं कि हमें अपने बच्चों का एडमिशन कराना है तो उनकी क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, क्या योग्यता होना चाहिए, कैसे होता है, थोड़ा सा हमारे दर्शकों को जानकारी दीजिए।
आ, इस आ, हमारे जैसे नाग नागार्जुना ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में जैसे धम्म शिक्षा अगर कोर्स अगर हम बच्चे करते हैं तो उनके लिए जस्ट ट्वेल्व पास अगर होते हैं तो चार महीने के जैसे कोविड को लेकर के हम चार महीने उनको कर दें। अगर कोविड नहीं रहता तो हम आठ महीने की ट्रेनिंग होती है और रेसिडेंट ट्रेनिंग होती है यहाँ। तो इंटर जो बच्चे पास कर जाते हैं तो बेसिकली उनको नागार्जुना ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट हमेशा फुलफिल रहती है इसको अपडेट करने के लिए कि धम्म शिक्षा कोर्स यहाँ बच्चे करें। और अभी कोविड को लेकर के हम चार महीने चला रहे हैं। तो
जैसे देखिए, बारहवीं के बाद यदि कोई बच्चा बीएससी करना चाहता है, बीकॉम करना चाहता है, बीए करना चाहता है या कंप्यूटर साइंस करना चाहता है, तो क्या ये सब कोर्स भी होते हैं?
तीन साल के बीए कोर्स होता है और जिसमें से आ, हम Ambedkar Thoughts है, पाली लिटरेचर है, बुद्धिस्ट हिस्ट्री और हिंदी और इंग्लिश, तो इन पांच विषयों को लेकर के नागार्जुना ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बीए भी यहाँ कराई जाती है।
चलिए, सिर्फ बीए, बीएससी, बीकॉम या कंप्यूटर साइंस वगैरह?
नहीं। नहीं, सिर्फ बीए होता है।
अच्छा, सिर्फ बीए होता है। अब मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ, यदि कोई एडमिशन कराना चाहता है तो उसको क्या करना पड़ेगा?
आ, अगर बच्चे अगर एडमिशन लेना चाहते हैं तो हमारा नागार्जुना ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट का जैसे वेबसाइट भी है, तो उस पर नागलोका का कर सर्च करने का और नागार्जुना ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट करने का। तो जैसे जैसे सेशन स्टार्ट हो, जैसे इस साल का बीए चल रहे हैं, जो बच्चे बहुत सारे फर्स्ट ईयर में एडमिशन किए हैं और अदर अदर स्टेट से, तो हम वेबसाइट पर उसको छोड़ते हैं और उस पर वहाँ से आप ले इन्फॉर्मेशन मिल जाती है।
अच्छा, वहाँ पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अच्छा, आप मुझे बताइए, यहाँ पे मैंने सुना है कुछ बच्चे जो है चाइनीज़ भाषा भी यहाँ सिखाई जाती है और कुछ लोग फॉरेन कंट्री भी यहाँ से गए हैं, तो ऐसे कितने बच्चे गए हैं, कितने स्टूडेंट?
जी। लगभग मुझे मेरे जानकारी के अनुसार पीछे पिछले आ, साल में देखा जाए तो कोविड के पहले तो लगभग पांच ऐसे विद्यार्थी हैं जो अभी भी अपने ताइवान में पढ़ रहे हैं, अदर कंट्री में पढ़ रहे हैं। और रिसेंटली इसी दो दिसंबर को तीन बच्चे ताइवान गए हैं जो अदर अदर स्टेट से हैं।
और यहाँ चाइनीज़ स्टडी भी होती है।
यदि मान लीजिए कोई परिवार है, अपने बच्चे का एडमिशन है कराना चाहता है, तो कुछ फ़ीस वगैरह क्या है, कितनी लगती है लगभग?
धम्म शिक्षा के लिए तो कोई फ़ीस नहीं रहता है। बीए के लिए सिर्फ हम लेते हैं चार्जेस, एडमिशन जो चार्जेस उसकी लगती है। अगर बच्चे हमारे अलुमनाई होते हैं तो उनके लिए फ्री एंड कॉस्ट रहता है। अगर बच्चे जस्ट ग्रेजुएशन करने आते हैं और वहाँ के धम्म शिक्षा कोर्स नहीं किए होते हैं तो उनकी बस हम फीस लेते हैं, एडमिशन फ़ीस, और जो भी खाने का जो चार्जेस लगता है उतना ही लगता है।
आ, अब मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ, आप वेस्ट बंगाल के रहने वाले हैं और यहाँ आए, मतलब लगभग डेढ़ हज़ार या एक हज़ार की दूरी तय करके आप यहाँ पे आए हैं, तो आखिर ऐसी कौन सी चीज़ से आप अट्रैक्ट हुए यहाँ आए? इसके पहले आप क्या करते थे? क्यों कहीं ना कहीं बुद्धिज़्म को आप समझ रहे थे या बाबा साहब को जानते थे, इसलिए तो यहाँ आए, तो थोड़ा सा हमारे दर्शक जानना चाहेंगे।
आ, मैं ये बताना चाहूँगा अपने दर्शकों को कि मैं मेरी जन्म जब बंगाल में हुई थी तो मेरे फादर काफ़ी अम्बेडकराइट मूवमेंट से जुड़े हुए थे और उन्होंने लंबे समय से उन्होंने बीएसपी में भी काम किए थे और साहब के साथ भी लंबे समय तक थे वो। तो ऐसा माना जाता है कि जो मेरी बैकग्राउंड थी, मैंने मेरा जन्म हुआ तो मैंने बाबा साहब बुद्धा को ही देखा, तो इस प्रकार से मेरे अंदर में बचपन से ये ललक थी। और इसी प्रकार जैसे मुझे इंटर मैंने पास किया तैसे मुझे नागलोका की जानकारी मिली लो अदर अलुमनाई के द्वारा। तो फिर मुझे ऐसा लगा कि क्यों ना क्यों अगर बाबा साहब का मिशन है और वहाँ अच्छी ट्रेनिंग होती है, क्यों ना मैं वहाँ चले जाऊँ और अच्छी चीज़ें मुझे जानकारी मिली। तो इसी कारण मैं नागलोका में जुड़ा और पहली चयन हुई हमारी इंटरव्यू के दौरान और हम लोगों ने ऑनलाइन कोर्सेज़ किए। और आज देखिए मैं ऑनलाइन के साथ साथ मैं आज नागार्जुना ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में आपके सामने हूँ।
ठीक है, ये बढ़िया। और भी कुछ हमारे दर्शकों को कुछ कहना चाहेंगे तो आप आखिर में बताएं।
और मैं दर्शकों से कहना चाहूँगा कि आप इसी तरह बाबा साहब का जो कारवां है उसको आप निरंतर आगे बढ़ाते रहिए और नागार्जुना ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट नागलोका कटिबद्ध है इसके लिए। और जितने भी तमाम ऐसे हमारे युवा साथी हैं उस जल से जुड़े, चूँकि स्थिति को देखते हुए, संविधान को भी देखते हुए और बाबा साहब और बुद्धा से जुड़े और नागल नागलोका से भी जुड़े।
चलिए धन्यवाद भाई। आपका नाम फिर से बता दो थोड़ा।
और मेरा नाम गिरजेश प्रसाद है।
हाँ गिरजेश जी, आपने काफ़ी महत्वपूर्ण समय दिया और आप आपने हमसे अच्छे से बात की, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय भीम।
Thank you.